चैप्टर का नाम लिखोगे वर्किंग कैपिटल में। इतना सिंपल चैप्टर है, इतना सिंपल कि आप कहोगे सर आपकी ज़रूरत थी नहीं, हम खुद ही कर लें। अब भी, अब वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट। सर इसका क्वेश्चन पक्का आता है कि पक्का आता है, आठ से पंद्रह नंबर का। वर्किंग कैपिटल मतलब जो भी पैसा। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि मैंने पहले भी बताया था कि आप फिक्स एसेट्स में पैसा लगाते हो आ, तो उसके लिए हम कैपिटल बजटिंग पढ़ते, पर फिक्स एसेट्स के लिए के अलावा भी हमारे पास बिजनेस में स्टॉक चाहिए, चाहिए मिनिमम स्टॉक। स्टॉक जो आप दुकान में रख रहे हैं उसका पैसा कभी मिलेगा कि नहीं मिलेगा, कि हमेशा फंसा रहेगा?
हाँ, हमेशा फंसा रहे।
दिक्कत तो यही है ना, हमको लगता जरूर है माल बेचेंगे तो पैसा मिलेगा, कहाँ मिलेगा उससे फिर खरीदोगे, तो वो हमेशा पैसा, तो उसके लिए आपको चाहिए चाहिए पैसा। डेटर्स का पैसा फंसा रहेगा, कैश, कैश तो मिनिमम रखना पड़ेगा ना भाई।
फंसा रहे।
तो ये सब चीज, और इसके अलावा क्रेडिटर्स समझते हो? क्रेडिटर्स का मतलब उधार ले रहे हैं, तो जिससे आप उधार ले रहे हो उसको कभी पैसे दोगे कि नहीं? नहीं, कभी नहीं देंगे, देंगे फिर और, और उधार देंगे। It means वो अगर जब तक बिजनेस चलता रहेगा क्रेडिटर्स रहेंगे, डेटर्स रहेंगे। तो जो नेट वर्किंग कैपिटल समझते हो, current assets minus current liability, तो वो नेट वर्किंग कैपिटल हमको लगने वाला, तो कितना लग सकता है ये अनुमान लगा रहा है। और फिर इसके बेसिस पे हम कहाँ जाएंगे, बैंक, और बैंक का को एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट देंगे कि देखो भाई हमको इतने पैसों की ज़रूरत है, हमारा डेटर्स में इतना पैसा लग रहा है, कैश में स्टॉक, स्टॉक सुने हो आप? स्टॉक भी तीन टाइप के होते हैं, एक शायद होता है raw material, manufacture,
Finish goods और W I P.
Raw material, W I P, finish goods.
Finish goods.
क्या होता है raw material, W I P, finish?
बनाने के
रोटियां बनाए हो कभी? रोटी? हाँ, जो सूखा आटा है वो रॉ मटेरियल, उसको भिगो लिया पानी में, वाह फिर तो, तो सर, तो सर इसमें ये इसके नाम से डरते क्यों हैं बच्चे? उसके डरने की वजह क्योंकि ये कंप्लीट चैप्टर नहीं है, ये पार्ट पार्ट में टूटा हुआ और हर पार्ट में क्वेश्चन है, इसलिए बच्चे डरते, बाकी कुछ नहीं। It means इसके अंदर पहला पार्ट करेंगे, लिखोगे part number one, working capital management. इससे अगर क्वेश्चन आता है तो दस नंबर का ही आता है भाई, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन, अच्छा, और इससे आता है अक्सर। पार्ट नंबर टू, और वर्किंग कैपिटल में करंट एसेट्स और करंट लायबिलिटी। करंट एसेट्स में क्या बोला आपने? स्टॉक। तो इसमें पढ़ेंगे एक स्टॉक मैनेजमेंट या इन्वेंट्री मैनेजमेंट। स्टॉक कम होना चाहिए कि ज़्यादा? मतलब minimum level, maximum level, reorder level, ऐसा कुछ बोल रहे हैं। इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी, क्या कभी नाम सुना है इसका? ईओक्यू का फॉर्मूला होता था टू, ऐसा कुछ होता था, क्या नाम सुना है ये सब? क्या क्वेश्चन बनाया हो? मतलब मेरा ये टॉपिक हो गया। पार्ट नंबर देखा, मैं फटाफट से खत्म कर दूंगा। पार्ट नंबर थ्री, स्टॉक के बाद क्या बोला था आपने? डेटर्स। तो चलो पढ़ेंगे डेटर्स मैंने। डेटर्स कम की ज्यादा? उधार दे रहे हैं,
ज्यादा होना चाहिए रे।
अगर आप ज्यादा उधार दोगे तो पैसा ज्यादा ब्लॉक होगा। अच्छा सुनो ना, ऐसे ऐसे जरा बात करते हैं, जैसे आप हो, आप या फिर मेरी दुकान है और मैं लोगों से कह रहा हूँ कि प्लीज़ आप गुड्स मुझसे खरीदिए और एक महीने बाद पैसे दीजिए। तो अच्छा खासा सेल्स हो रहा था सर, साल भर में कितने का सेल्स हो जाता था? एक महीने बाद अगर मैं लोगों से पैसा लेता था तो मान के चलो पाँच लाख रुपए साल का सेल्स हो।
फिर मेरे मन में आया सेल्स बढ़ाया जाए, सेल्स बढ़ेगा कैसे? तो मैं आपसे बोलूँगा प्लीज़ आप दो महीने बाद दीजिए ना, घर की बात, क्या सेल्स बढ़ेगा? हाँ, और सेल्स बढ़ेगा तो क्या प्रॉफिट भी ज़्यादा होगा? हाँ, तो यार तीन महीने बाद तो ठीक है, तीन महीने बाद देना सर, ऑल सेल्स बढ़े, ठीक है सर, एक साल बाद देना।
फिर क्रेडिटर भी बढ़ते जाएँगे।
क्यों? क्रेडिटर्स बढ़ना अच्छा कि बुरा? हाँ, क्रेडिटर जितने ज्यादा रहेंगे अब ज्यादा तो यार अच्छा है ना। एक एफएम का फाइनेंस का एक रूल्स समझ लो अभी से कि अगर किसी से पैसे वसूल करने हैं तो जितने जल्दी हो सकता है वसूल, और किसी को देना है तो इतना लटकाओ उसको। यही है, अगर आप कह रहे हो कि नहीं यार अभी दे देते तो भाई फिर मत पढ़ो एफएम, फाइनेंस का मतलब ही है, ठीक है। तो सर फीस की बात नहीं कर रहे कि फीस की बात नहीं कर रहा, मेरा रूल्स मुझ पे अप्लाई नहीं होगा। तो अब हाँ बात है डेटर्स की। तो सर डेटर्स का मतलब ये है कि यार जितना पीरियड हम बढ़ाएँगे उतना सेल से ज्यादा होगा, लेकिन दिक्कत भी तो है ना यार। दिक्कत क्या है कि पैसा ज्यादा समय के लिए ब्लॉक होगा, तो उस पर जो मैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कमा रहा था, अगर वो पैसे एक महीने में मिलता तो मैं बैंक में जमा करता, बैंक में जमा करता तो इंटरेस्ट मिलता, तो वो तो लॉस है। दूसरा मालूम है क्या दिक्कत है, क्या लगता है ज्यादा सेल्स होगा क्योंकि डेटर्स ज्यादा है तो पैसे डुबाने के भी चांसेस ज्यादा हो गए। बैड डेट्स, चलो बैड डेट्स नहीं है, आपने उधारी बांट रखा तो कलेक्शन के लिए तो खर्चा आएगा, और कलेक्शन के लिए मुझे घर घर जाना पड़ेगा, और मैं क्यों जाऊँ, मैं अपना एक लड़का रखूँगा तो मैनेजमेंट खर्चा बढ़ेगा, तो ये बहुत कुछ पढ़ने वाले हैं, वो कहाँ पढ़ेंगे हम, डेटर्स मैनेजमेंट। उसके बाद करंट एसेट में क्या आता है, तो कैश मैनेजमेंट। कैश मैनेजमेंट क्या आपको अच्छे से आता है? यस, इसको कैश बजट बोलते हो आप। बजट, बजट तो है यार कॉस्ट में, हाँ हो गया है ना। <laughs> इसका नहीं है तो छू नहीं पाओगे एक्चुअली, इसमें लेवल का क्वेश्चन है कैश बजट, इसमें कुछ नहीं है तो economic order quantity. Part number और क्या बचा भाई? नहीं, करंट एसेट्स में तो नहीं आएगा, हमेशा हम लॉन्ग टर्म ही मान के चलेंगे। और पूछो क्रेडिटर्स, लायबिलिटी साइड आ जाओ।
क्रेडिटर्स मैनेजमेंट, बस खत्म, इतना ही चैप्टर है। जो टाइम लगना है वो लगना है वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट, ठीक। टारगेट क्या है अभी से समझ लो, वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट में क्या था, इसमें ऑपरेटिंग साइकिल नाम आएगा, जैसे डेटर्स मैनेजमेंट में फैक्टरिंग शब्द आएगा, आप चिंता मत करो, सब कवर हो जाएगा अपने। मतलब आप ये कहना चाहते सर इसको भी खत्म समझो।
नहीं, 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 नहीं। नहीं, वो मैं
हाँ, वही वाला ऑपरेटिंग साइकिल है जो आप बैलेंस शीट बनाते थे तो बैलेंस शीट में एक नोट लिखा रहता, हालाँकि ऑपरेटिंग साइकिल है आपके ट्वेल्थ में कहीं ना कहीं पढ़ा होगा। हाँ, तो अब वक्त आ गया है, लिखोगे working capital management part number one. Time लगेगा, क्वेश्चन बड़े होते हैं, पर वही है आपके समझने पे। एक ही एग्जांपल करवाऊँगा, ढंग से कर लेंगे ना तो टेंशन खत्म हो गया। वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट एक पर्टिकुलर फॉर्मेट बनाने के चक्कर में था मैं, पर फॉर्मेट बनाऊँगा और फिर आपको एग्जांपल दूँगा, फिर उस फॉर्मेट में करेंगे तो एग्जांपल करते हैं, एग्जांपल के साथ साथ फॉर्मेट बनाएँगे, सारी चीज़ें मेरे साथ होगी, ठीक है। लिखोगे एग्जाम्पल, सर कुछ लिखवाया नहीं है, वो सब चीज़ लिखेंगे एग्जाम्पल के साथ साथ। एग्जाम्पल अब यार क्या बनाने का सोच रहे हो, कैलकुलेटर क्या क्या लगेगा इसमें, प्लास्टिक मतलब मटेरियल, मैं पर यूनिट के बेसिस पे बात करूँगा तो आ जाएगा रॉ मटेरियल। मैं यहाँ पर यूनिट लिख रहा हूँ, per unit cost per unit लिख लेना। और क्या लगेगा आपने बोला रॉ मटेरियल, कॉस्ट शीट आता ना आपको, चलो पता लग जाए। रॉ मटेरियल कितने का लगेगा, क्या लगता है आपको? चालीस रुपये पर यूनिट, चालीस रुपये। रॉ मटेरियल के अलावा लेबर, लेबर वेजेस लिख दूं क्या सर?
लेबर।
वो लगेगा तीस रुपये। लेबर के अलावा एक्सपेंसेस, ओवरहेड्स बोलते हैं शायद कुछ।
इनडायरेक्ट।
अरे बाप रे बाप, एक्सपर्ट लोग हो मेरे सामने। ओवरहेड्स लिख, Including depreciation rupees ten, depreciation का दस रुपये जोड़ दिया और ये लिख दिया सर आप पच्चीस रुपये, ठीक है, और तो कुछ लगेगा नहीं तो, तो ऐड कर लेते हैं। ऐड करने पे कितना आएगा सर? नाइन्टी। ये आ गया टोटल कॉस्ट पर यूनिट। और फिर इसमें क्या ऐड कर देते हैं हम, प्रॉफिट। तो सर प्रॉफिट कितना कमा रहे हैं, प्रॉफिट हम ट्वेंटी फाइव। सर मन से लिख रहे तो कुछ भी लिख सकते थे, मैं कोशिश कर रहा हूँ फ्रैक्शन ना आए, ठीक है। जैसे फ्रैक्शन आएगा आपका दिल धड़कने लगता है, वो कहीं ना कहीं गड़बड़ है। कितना हो गया टोटल सर? एक सौ बीस रुपये में हम कैलकुलेटर बेचते हैं, ये हो गया हमारा एक प्राइस, ठीक है यहाँ तक, ओके। अब आगे नंबर ऑफ एक साल में कितना यूनिट्स बनाकर बेच देते तो ले लेते, नहीं बारह हज़ार, बहुत ज़्यादा जीरो में मुझे मतलब बारह हज़ार, बारह हज़ार यूनिट्स बनाकर बेच देते। अब हम गए बैंक वाले के पास और बैंक से बोल रहे कि सुनो ना बैंक, हमको चाहिए वर्किंग कैपिटल के लिए पैसा। हमने कहा वर्किंग, बोले हमको कुछ स्टॉक रॉ मटेरियल का भी हमारा हमेशा ब्लॉक रहता है। तो वो पूछेगा ना यार कितने मंथ का कितना कितना यूनिट्स रॉ मटेरियल। बोलते देखो ऐसा है कि कम से कम हम दो महीने का अपने पास एडवांस में मटेरियल रखते हैं, दो महीने का। एक बार बताओ बारह हजार यूनिट्स बनाते हो साल भर में, हर महीने का कितना यूनिट्स ऑन एन एवरेज हर महीने का हजार। बेकार का क्वेश्चन ये आ सकता है नहीं सर दिवाली में तो हम ज्यादा स्टॉक रखते हैं, तो भाई अपना अभी एजम्पशन इंश्योरेंस क्लेम पड़ा है ना, नहीं है क्या? हट गया क्या? खराब है। तो सुनो सुनो सुनो, बारह हजार यूनिट्स बारह महीने का, तो एक महीने का कितना? एक हजार। अब हम बैंक के पास गए तो बैंक सबसे बोल रहे, पहले पूछेगा कि भैया कितने स्टॉक रखोगे अपने पास। मैंने कहा कम से कम दो महीने का तो हमको एडवांस में रॉ मटेरियल रखना पड़ता है, तो दो महीने का कितना यूनिट्स कैसे निकाला? नहीं ये दो हजार कैसे निकाला? बारह हजार दो हजार। हाँ दो हजार आया। इसका फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला है, पर हमको नहीं लगाना फॉर्मूला, बेकार का क्वेश्चन है। तो कितना यूनिट रखना पड़ेगा? दो हजार। पर वो बोलता है बैंक में, भैया कितना रुपया लग रहा है ये बताओ ना यार, क्या आप यूनिट्स बता रहे हो? एक, एक यूनिट में रॉ मटेरियल कितना लगने वाला है? चालीस। तो कितने रुपए का आपका मटेरियल स्टॉक में रखना पड़ेगा? दो हजार, दो हजार यूनिट्स इंटू चालीस, अस्सी हजार का स्टॉक, बस यही सब निकालना। ठीक है, तो अब लिखोगे first raw material holding period, R M लिख दूं, कितने मंथ का रखना था? दो महीने। सर ये वीक्स में भी आ सकता है कि आ सकता है डेज में भी आ सकता है। एक साल में कितना दिन? तीन सौ साठ भी ले सकते हैं, तीन सौ पैंसठ भी ले सकते हैं। वीक्स में आ सकता है। एक साल में कितना वीक्स?
फिफ्टी टू
एक महीने में
चार।
चार इंटू बारह, फोर्टी एट। चार, यहाँ थ्री वीक्स बोला तो क्या करोगे?
थ्री वीक्स लेंगे।
और डिवाइडेड बाय,
अरे डेज
चलो चलो अभी क्वेश्चन बनाएंगे ना तब बात करेंगे। रॉ मटेरियल होल्डिंग पीरियड आपने कहा सुनो बैंक मैनेजर, रॉ मटेरियल का तो रखना ही स्टॉक भैया, डब्ल्यू आई पी भी तो होता है, रॉ मटेरियल अलग होता है, डब्ल्यू आई पी का भी तो स्टॉक होता है। तो बोले डब्ल्यू आई पी कितने दिनों के लिए रखते हो? डब्ल्यू आई पी होल्डिंग बोलो कितना दिन चाहते हो? वन मंथ कर दूं? वन मंथ का जितना यूनिट्स है ना उतना हमको डब्ल्यू आई पी का स्टॉक रखना। बताओ बारह हजार बारह महीने का तो वन मंथ का एक हजार यूनिट्स। बोले भाई आप प्लीज यूनिट्स में मत बताओ, रुपीज में बताओ कि डब्ल्यू आई पी में कितना पैसा फंसने वाला है। लगा लो जुगाड़। डब्ल्यू आई पी का मतलब क्या होता है? वाह, फुल फॉर्म हो गया, ठीक है,
जो आधा अधूरा बना हुआ है।
जो फिनिश नहीं हो।
आधा बना है मतलब मटेरियल लगा है क्या? आधा।
अभी आधा पोर्शन में लगा।
देखेंगे वेजेस लगा होगा, ओवरहेड लगा होगा। अब आरा, आ, आराम से सोचते हो, एक यूनिट में मैं डब्ल्यू आई पी का प्राइस बता सकते हो, एक यूनिट में कितना पैसा फंसा होगा डब्ल्यू आई पी में? नहीं, मटेरियल लगा है, हाँ बोलो, वेजेस, ओवरहेड, क्या पूरा पूरा लग गया होगा? कितना कितना लगा होगा?
क्या रहता है?
अगर नहीं दिया तो प्रोसेस, प्रोसेस कॉस्ट, अब ये मत बोलना कि ये भी हटा दिया, वाओ।
आधा नहीं नहीं किए पढ़े पढ़े।
तो उसमें हम क्या एजम्पशन लेते थे? हाँ, पर अगर कुछ नहीं दिया, डिग्री ऑफ कंप्लीशन नाम था ये परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन, तो कुछ ना तो कुछ एज्यूम करते थे।
मटेरियल है।
फिफ्टी परसेंट। हाँ, और स्वाभाविक बात है कि किसी भी प्रोडक्ट को बनाते हो मटेरियल तो लग ही जाता है, उस पर काम होना तो बता सकते हो, हिम्मत दिखाना। एक हजार यूनिट्स, मेरा कहना है एक यूनिट का आप कॉस्ट बता दो डब्ल्यू आई पी का, मटेरियल पूरा, बाकी सब फिफ्टी परसेंट। तीस प्लस पच्चीस,
पच्चीस तो आधा ले।
हाँ इंटू फिफ्टी परसेंट, तीस प्लस पच्चीस इंटू फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट, तीस प्लस पच्चीस इंटू फिफ्टी प्लस चालीस, sixty seven point five into one thousand, sixty seven five. कितना आसान है यार। बताओ, इस चैप्टर से डरते बच्चे। Third finish goods holding period, three months ले लेते हैं। फिनिश को गुड्स बना और बिक गए, ऐसा होता है क्या? नहीं, टाइम लगता है यार, ये तो आपको स्टॉक में रखना ही पड़ेगा दुकान में, शोरूम में। तीन महीने का स्टॉक हमको रखना पड़ता है। बताओ कितना? तीन हजार यूनिट्स अमाउंट बोलो ना बच्चे, अमाउंट तीन हजार इंटू ये वाला, यही मैं निकलवाने वाला हूँ आगे फॉर्मूला लगा के, प्रॉपर प्रेजेंटेशन। सर इसके अलावा माल बेचते हैं, कितने का बिकेगा? बारह, जितना बनाते उतना बेचते हैं, मान रहे बारह हजार इंटू एक सौ बीस, बारह हजार इंटू एक सौ बीस, चौदह लाख, चौदह लाख चालीस हजार। क्या ये साल भर का सेल्स है? हाँ। क्या हर महीने का सेल्स बता सकते हो? चौदह लाख चालीस हजार, बारह महीने का सेल्स,
एक लाख।
एक लाख, एक लाख बीस हजार। बिल्कुल ध्यान से समझना, ये डेटर्स मैनेजमेंट में काम आएगा। मान लो ये कौन सा मंथ है? जनवरी, और लोगों को हम एक महीने के लिए उधार देते हैं। एक महीने बाद एक लाख बीस हजार यहाँ माल बेचा, इसका पैसा कब मिलेगा? अगले मंथ। यहाँ जो माल बेचोगे एक लाख बीस हजार, इसका पैसा तो पूरे साल भर में डेटर्स कितने के खड़े रहेंगे? हर मंथ एक बीस, क्या हमेशा एक लाख बीस हजार के रहेंगे?
नहीं, स्टार्टिंग में।
मान लो यहीं से स्टार्ट हो रहा है, क्या हमेशा एक बीस का रहेगा? मान लो ये दिसंबर खत्म हो गया, यहाँ जो माल बेचोगा इसका कहाँ जाएगा? अगले महीने एक बीस। अब आराम से सोचो, हर महीने कितने का माल बेचते हो? एक लाख बीस, एक लाख बीस। और इस बार हम लोगों को दो महीने के लिए उधार दे रहे हैं। यहाँ कितने के डेटर्स? एक बीस। यहाँ कितने के?
दो महीने बाद आपसे पैसे वसूल करूँगा, आराम से सोचना। फेब में नहीं मिलेगा पैसे, मार्च में मिलेगा। तो बोलो यहाँ कितने के? एक बीस, यहाँ दो लाख चालीस हजार, यहाँ दो चालीस, फिर यहाँ दो चालीस, तो हमेशा डेटर्स कितने आएँगे? दो लाख चालीस हजार। अगर तीन महीने रहता तो ये निकाल कैसे रहे सर? ऐसे निकाल रहे हैं हम लोग। डेटर्स कितने के टोटल? चौदह लाख चालीस हजार। अब बोलो सर कितने महीने के लिए आप उधार देते? अगर मैं कहूँगा तीन महीने के लिए तो into three by twelve, simple है। और क्या मान के चल रहे हैं हम कि पूरा सेल्स क्या है? क्रेडिट। अगर क्वेश्चन में तो मेरे ख्याल से डेटर्स तो निकाल ही लोगे, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं जाएगा। आगे लिखोगे सर हम क्रेडिटर्स का मतलब क्या उधार लेते होंगे वैसे? मटेरियल है ना। और सर हम लोगों से 1.5 मंथ बाद पैसे देते, डेढ़ महीने बाद। ऑन एन एवरेज बताओ कितना यूनिट्स खरीदोगे साल भर में? बारह हजार यूनिट्स साल भर की बात, बारह हजार यूनिट्स और कितने? बारह हजार इंटू चालीस, मटेरियल ही तो खरीद रहे हो, बारह हजार इंटू चालीस, तो ये मटेरियल परचेस किया और क्रेडिटर्स का अमाउंट निकाल सकते हैं into one point five divided by twelve. ठीक है चलेगा, अभी ये कर, करेंगे हम लोग। उसके बाद हमको क्या रखना है? कैश। वो बोले हमारे को बिजनेस चलाने के लिए मिनिमम तीस हजार रुपये तो कैश रखना पड़ेगा, ये दिया रहता है। इसके अलावा आउटस्टैंडिंग वेजेस मतलब समझ रहे हो, वन मंथ लेबर को कब पैसे देते हो? एक महीने बाद। क्या उनका पैसा हम एक महीने के लिए रोक देते हैं? हाँ, तो कभी हमेशा क्या ये पैसा रुका रहेगा? हाँ, कितने बुरे लोग, वेजेस का पैसे कैसे रोक रहे हो? पर चलो ठीक है, रोकेंगे तो निकल जाएगा ये, ठीक ओके। बड़ा हुआ है, आगे लिखो। मार्जिन ऑफ सेफ्टी पंद्रह परसेंट, कंटिन्यू लिख रहे हो ना, फिर क्या मतलब इसको पॉइंट नंबर सात डाल दिया क्या? हाँ तो फिर क्या फर्क पड़ा। पॉइंट नंबर एट, ओवरहेड्स, ओवरहेड भूल गया था ना मैं इधर, तो अभी क्या ले लेते हैं, वन मंथ ले लेते रेंट प्रीपेड भी हो सकता है, आउटस्टैंडिंग भी हो सकता है। क्या इलेक्ट्रिसिटी, अच्छा इलेक्ट्रिसिटी हम पहले ही पेड कर देते हैं क्या? अच्छा बिल बाद में आता है एक महीने, वो आपको निकालना है। अब मेरे पास बोर्ड में जगह ही नहीं। Calculate estimated working capital requirement first total approach and second cash cost approach. Sir क्या होता है? होता अभी तो मैंने कुछ समझाया ही नहीं है, अभी तो बस लिखवा रहा हूँ। कैश कॉस्ट अप्रोच, ठीक है, दोनों से करेंगे और एम पी बी एफ भी पूछ सकता हूँ, पर भी रुक के धीरे। सबसे पहले लिखेंगे वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट कब के लिए निकाल रहे हो, पास्ट का कि फ्यूचर? फ्यूचर का या क्या अनुमान है आपका? तो चलो निकालते हैं वर्किंग कैपिटल। कौन सा अप्रोच? टोटल। सर दोनों में अंतर क्या है? अंतर समझ में आएगा जैसे मैं करूँ। लिखोगे वर्किंग कैपिटल, यहाँ लिख दोगे टोटल।
यहाँ आएगा कैलकुलेशन और यहाँ जाएगा अमाउंट, और जहाँ कुछ नहीं आता वहाँ क्या जाता है पर्टिकुलर। सबसे पहले लिखेंगे करंट एसेट, ये करंट एसेट्स, और करंट एसेट्स में सबसे पहले ज़रूरत किसकी पड़ेगी, स्टॉक। और स्टॉक में सबसे पहले बात करेंगे रॉ मटेरियल का स्टॉक। क्या कैसे निकालना था यार, आप लोगों ने निकाल तो लिया।
चार divide by two into forty.
बारह हज़ार into two by twelve into forty, simple. बारह हज़ार two by twelve तो फोर्टी, कितना, अस्सी हज़ार। बताओ कितना आसान काम। रॉ मटेरियल के बाद कौन सा स्टॉक बोला था आपने?
W
W A. W I P के लिए क्या वर्किंग नोट बनाना पसंद करोगे कि यही निपटाओगे? कैसे करोगे? वर्किंग नोट बना लेते हैं ना यार, इधर कितनी जगह लगेगी? खैर अगर यहाँ तक नहीं आया तो मैं तो नीचे कर लूँगा उसको बहुत।
करेंगे।
Working note number one, twelve W I P, ठीक है। अब डब्ल्यू आई पी में कितने कंपोनेंट होते हैं टोटल मिलाकर? तीन दिया हुआ है। इट इज एज्यूम दैट, क्या एज्यूम कर रहे हैं? परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन या degree of completion in material hundred percent and कन्वर्जन कॉस्ट क्या होता है? वही है ना, मतलब 50% इन कन्वर्जन कॉस्ट ऐसे लिख सकता हूँ ना भाई, तो उस हिसाब से कॉस्ट पर यूनिट निकल सकता है हमारा। W I P cost per unit, per unit के बेसिस पे निकाल के भी कर सकते हो, टोटल में भी कर सकते हो। तो मटेरियल का कितना लगेगा? 40, और वो दोनों मिलाकर कितना है? 30 प्लस 25 इंटू कितना? 50%, तो कितना आ गया टोटल? सेवन फाइव। तो कितना यूनिट था टोटल? 12,000 into sixty seven point five into one by twelve, sixty seven five hundred. तो यहाँ लिख देता हूँ मैं वर्किंग नोट नंबर 1, सिक्सटी सेवन फाइव हंड्रेड। इसके बाद कौन सा स्टॉक? फिनिश गुड्स। कितने मंथ का रखना है? 12,000 यूनिट्स इंटू थ्री बाई ट्वेल्व इंटू पंचानवे। नाइन्टी फाइव कहाँ से लाए हैं आपने? टोटल कॉस्ट के। तो कितना आ गया? तो स्टॉक में ये तीनों चीज़ें हैं। दूसरा क्या आएगा हमारा? डेटर्स। डेटर्स कभी भी किस पे निकाला जाता है? सेल्स। तो कितना यूनिट्स बेच रहे हो आप? 12,000। कितना है सेलिंग प्राइस? 120। कितने पीरियड डेटर्स को? अच्छा, डेटर्स का लिखा नहीं था क्या? एडजस्ट करो। कितना मंथ लेना चाहते हो? 3 मंथ।
into three by twelve, तो कितना आ गया है? तीन लाख साठ हजार। इसका डेटर्स का ऐसा कर दूं कि पचहत्तर परसेंट क्रेडिट करके, आप पैसा देख रहे हो, हम ये एज्यूम कर रहे हैं कि हंड्रेड परसेंट क्रेडिट सेल्स है, ठीक है, लिख देना कहीं एजम्पशन। आगे चलें, इसके अलावा और क्या रखना पड़ेगा हमको? कैश। और कैश क्या गिवन है आपको? यस, कितना रुपए? तीस हजार। चेक कीजिए कहीं प्रीपेड एक्सपेंसेस है क्या? पक्का? सर क्वेश्चन तो हम ही बनाए हैं तो हमको पता है अच्छा से। तो बस टोटल कर लेते हैं, this is current assets eight lakh to five hundred. Sir आज तक का आपका अनुभव क्या बोलता और मेरा अनुभव ये बोलता है कि बच्चों को डब्ल्यू आई पी निकालना नहीं आता, यही गलती होती है। एक तो यहाँ गलती होती है, दूसरा डेटर्स में गलती इसलिए हो जाती है क्योंकि हमारी आदत हो जाती है कि पूरी यूनिट से लेना और कहीं छुपा कर देता कि पचहत्तर परसेंट क्रेडिट सेल्स से, बस उतना ध्यान रखना। तो सर इसको आप क्या बोल सकते हैं? इसको बोलते हैं हम टोटल ऑफ ए। यहाँ बीच में लाइन नहीं आना चाहिए, ठीक। अब बात किसकी करेंगे? करंट लायबिलिटी। और करंट लायबिलिटी में सबसे पहला शब्द आ गया क्रेडिटर्स। कितना यूनिट्स खरीद रहे हो? बारह हजार। और क्या खरीदोगे? रॉ मटेरियल ही चालीस के हिसाब से। तो कितने पीरियड के लिए उधार है? One point five divided by twelve. Assumption क्या है कि जितना परचेज कर रहे हो वो कौन सा परचेज है? क्रेडिट। साठ हजार। कोई आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस है ना बेटे? कितना यूनिट्स है? बारह हजार। वेजेस का कितना लग रहा है? तीस रुपये ना। कितना पीरियड? कुछ बच्चे बोलते सर वन बाई ट्वेल्व पहले लिख के इंटू थर्टी कर दे तो कोई गुनाह नहीं है।
कितना? तीस हजार। और कुछ था शायद, और कुछ बच्चे बोल रहे थे सर आउटस्टैंडिंग ओवरहेड कभी देखा है क्या आपने? ओवरहेड, हाँ, आपकी आवाज़ सुनाई नहीं देती क्या? ऐसा लग रहा है। कितना यूनिट्स इंटू पच्चीस कैसे?
टोटल है ना।
डेप्रिसिएशन आउटस्टैंडिंग है ना यार, डेप्रिसिएशन तो अपन किसी को देते नहीं है। हाँ, उसके अलावा जो भी है वो हो सकता है आउटस्टैंडिंग। बारह हजार इंटू पंद्रह इंटू कितना पीरियड? वन बाई पंद्रह हजार। ये क्या आ गया? करंट लायबिलिटी बी एक लाख पाँच हजार। तो वर्किंग कैपिटल निकल सकता है क्या? Yes, working capital A minus B कितना आया था? सात लाख सत्रह हजार पाँच सौ। हम बैंक वाले के पास जा रहे हैं कितना पैसे मांगने के लिए? सात लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ का हमारा लिमिट बना दो, कितना पैसा हमको लग रहा है वर्किंग कैपिटल के नाम। बट यार जैसे हम कहीं घूमने जाते हैं, हम बजट बनाते हैं, ऊपर नीचे हो सकता। तो जैसे यार मेरा गोवा जाना, बजट बना कि यार बीस हज़ार में हो जाएगा, पर ऊपर नीचे भी तो हो सकता है, अठारह भी तो लग सकता है, तो क्या हमको अठारह हज़ार लेके जाना चाहिए? हाँ, तो वही तो मैं कह रहा हूँ, मार्जिन ऑफ सेफ्टी कुछ नहीं है, जितना लग रहा है भाई उससे थोड़ा सा ज़्यादा लेते हुए। कितना परसेंटेज बोला है मैं? जोड़ दो, कितना परसेंट जोड़ोगे? दस परसेंट, अच्छा पंद्रह परसेंट बोलो कितना? Eight one zero seven six two five. तो बताओ वर्किंग कैपिटल कितना लगेगा? Eight two five. This is working capital requirement. हाँ, एस्टिमेटेड।
Working capital requirement. तो अब हम बैंक के पास गए और बैंक से बोल रहे हैं कि सुनो ना बैंक, हमको इतना पैसा चाहिए उधार, और इसका प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट रिपोर्ट है ना यार, सीधी सी बात है। बैंक के लिए आप बिजनेस के लिए, बैंक से बिजनेस के लिए पैसा लेने जाओगे ना, सीए बनोगे आज नहीं तो कल, तो, अ, वो भाई आपसे ऐसे नहीं दे देगा हवा में, प्रोजेक्ट रिपोर्ट मांगेगा। और ये क्या है, ये प्रोजेक्ट रिपोर्ट ही है कि देखो हमको इतना इतना पैसा लगेगा। जैसे घर लेने जाते हैं हम, घर फाइनेंस करवाते हैं, तो क्या बैंक पूरा ग-, फाइनेंस करता हंड्रेड परसेंट? नहीं करता है, है ना। कुछ अपना लगाओ, इसको आप शायद डाउन पेमेंट वगैरह कुछ बोलते हो कि वो पचहत्तर परसेंट या अस्सी परसेंट ऐसा फाइनेंस करता है। तो यहाँ वर्किंग कैपिटल में क्या होगा, क्या बैंक पूरा दे देगा हमको पैसा? वो कहेगा खुद का अपना तो लगाओ। तो फिर कितना, फिर आरबीआई ने कम, समझ में नहीं आ रहा था कि पचहत्तर परसेंट कि अस्सी परसेंट, तो आरबीआई ने एक कमेटी बनाई। कमेटी तो बहुत सारी बनाई, पर एक फेमस कमेटी है टंडन कमेटी, और उसमें पढ़ाऊंगा कि बैंक क्या बोल रहा है, सेवेंटी फाइव परसेंट ऑफ कुछ ऐसा कुछ है, पर अभी नहीं, अभी जितना झेल पा रहे हैं उतना ही करवाऊंगा, ठीक है, वर्किंग कैपिटल। पर अब जब मैं बैंक के पास गया, बैंक बोलता अच्छा कितना पैसा फंस रहा है, मैंने कहा देखो ना बैंक कितना पैसा फंस रहा है, बोले अच्छा अच्छा रॉ मटेरियल, मैंने कहा अस्सी हज़ार का लग रहा है, ये क्या चीज़ है, बोले डब्ल्यू आई पी, बोले एक यूनिट में कितना लगा मुझे ये बताओ, निकाला है शायद आपने। अब मैं बैंक को समझा रहा हूँ, सुनो ना बैंक, मेरा चालीस रुपये ये लगा और तीस रुपये ये लगा, और बोले बेवकूफ़ मत बनाओ, दस कहाँ लगा आपका, दस तो आपने कैपिटल उसमें लगाया है प्रोजेक्ट में, मशीनरी पे, और मशीनरी के लिए तो अलग से पैसा ले लिया, दस रुपए इधर का क्यों जोड़े, जो पैसा जा रहा है ना उसकी बात करो, आप कैश की बात करो, कैश की। तो मतलब दस रुपए क्या करना पड़ेगा, इग्नोर, ठीक है, मतलब सिर्फ जो कैश की बात करो। मैंने कहा ठीक है, हाँ ये है टोटल अप्रोच। आगे मैं दूसरी अप्रोच से करवाऊंगा जिसका नाम है कैश कॉस्ट। अच्छा सुनो, फिनिश गुड्स में भी चक्कर है कि डेप्रिसिएशन का, हाँ डेप्रिसिएशन हटाना पड़ेगा। डेटर्स में मैंने कहा सुनो ना, मेरा पैसा मैंने ना जो माल बेचा है कैलकुलेटर एक सौ बीस का बेचा है, तो वो एक सौ बीस रुपये मुझे नहीं मिल रहा। बोले नहीं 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 नहीं, कितना लगा है ये बताओ, आप तो प्रॉफिट का भी फाइनेंस करवा लो, प्रॉफिट का अच्छा अल्टीमेटली आप खुद सोचो ना, आप प्रॉफिट जो कमाने वाले हैं वो किससे मांग, वो भी बैंक से ले रहे हो। बोले ऐसे नहीं चलेगा, काम की बात करो, पैसा कितना लगा इसमें। मैंने कहा इसमें नाइन्टी फाइव। बोले ये तो हो गया कॉस्ट, कैश कॉस्ट की बात करो, तो नाम क्या पड़ा, कैश कॉस्ट अप्रोच। मतलब सर टाइम पास हुआ, सीधी सी बात है। टोटल अप्रोच में सब लेना है और कैश कॉस्ट अप्रोच में सिर्फ जो कैश में खर्च हुए वही लेना है, और डेटर्स का वैल्यूएशन किस पे करना है, कॉस्ट पर, ना कि सेलिंग प्राइस पे।
कैश कॉस्ट में। तो सर एक नोट लिखवाओगे क्या? हाँ नोट लिखवा दूंगा बाद में कि कैश कॉस्ट में कैसे करना है, टोटल में, पर लॉजिक आपके सामने है। तो अब दूसरे फिर से बनाए। हाँ बनाना पड़ेगा, भूल जाओगे, लिख के दे रहा हूँ। कैपिटल बजटिंग में भी ऐसा लग रहा था, सब याद है। तो लिखा हुआ है cash cost approach. Total approach में डेप्रिसिएशन लेते हैं कि नहीं? लेते हैं, सिंपल सी बात है। और यहाँ से गलतफहमियां चालू हो जाती हैं, सर लेकिन आपने टोटल में तो डेप्रिसिएशन लिया नहीं। नहीं होता है ना। फिर से फिर से सोचते हैं, डेप्रिसिएशन आएगा कि नहीं आएगा इसमें? अगर टोटल अप्रोच है तो आएगा, लेकिन यहाँ तो वैसे भी नहीं आता, और अगर कैश कॉस्ट है तो कहीं नहीं आएगा। बस इतनी सी बात आपका। चलो किस कौन सी अप्रोच से बना रहे हैं? Cash cost. अच्छा एक बात बताऊं, कैश कॉस्ट अप्रोच और टोटल अप्रोच में सोच समझ के बोलना, करंट लायबिलिटी में कभी कोई चेंज आएगा कि नहीं आएगा, चाहे आप दोनों अप्रोच की बात करो, क्योंकि डेप्रिसिएशन इधर पिक्चर में कभी भी नहीं आता, डेप्रिसिएशन आता ही नहीं है, चाहे आप टोटल की बात करो चाहे कैश कॉस्ट की, और प्रॉफिट तो इधर ऐसे भी नहीं आता, तो जो आएगा वो कहाँ चेंज आएगा? इसी में चेंज, उसकी वजह से रॉ मटेरियल में चेंज आएगा क्या? नहीं। डब्ल्यू आई पी के स्टॉक में आएगा, फिनिश गुड्स में आएगा, डेटर्स में आएगा। चलो काम करते हैं, बनाते cash cost. Working capital, cash cost, पहला क्या? करंट एसेट, ये कैश है ना यार, करंट एसेट, करंट एसेट में सबसे पहले भी क्या आएगा? रॉ मटेरियल, स्टॉक, स्टॉक किसका आएगा? रॉ मटेरियल। क्या चेंज नहीं आएगा तो सीधा लिख दे, कितना? अस्सी हजार। दूसरा डब्ल्यू आई पी के लिए वर्किंग नोट सीधा लिख दे, सीधा लिख सकते हैं ना, अब तो हम समझदार हो गए। कितना था यूनिट्स? हजार इंटू वन बाय प्राइस, दस रुपये माइनस करके बता दो, सत्तावन हज़ार पाँच सौ। फिनिश गुड्स बारह हज़ार यूनिट्स, कितना पीरियड है, इंटू eighty five, two lakh fifty five thousand. उसके अलावा क्या आएगा, डेटर्स बारह हज़ार इंटू कॉस्ट कितना है, eighty five into three by twelve, ये भी two lakh fifty five thousand. इसके बाद कैश तीस हज़ार। पर क्या करंट एसेट में कोई चेंज आएगा? Six five double zero current assets. फिर क्या आ गया हमारा करंट लाइबिलिटी, ऐसे ही लिख दो सीधा सीधा। कितना आया था करंट लाइबिलिटी, कितना? एक लाख पाँच हज़ार, पाँच लाख पाँच सौ। इसमें मार्जिन जोड़ दीजिए, कितना परसेंट, पंद्रह परसेंट, छः लाख तीन सौ, ठीक।
ये है Working Capital और कुछ नहीं। बस अंतर क्या आ जाएगा, थोड़ा सा थोड़ा सा बच्चे परेशान हो गए, वो मैं बता रहा हूँ किस ये क्या हो रहा है सर, ये रॉ मटेरियल कितना हमारा कंज्यूम्ड हो रहा है, जितना कंज्यूम्ड हो रहा है साल भर का उसका टू बाई ट्वेल्व लेते हैं। और क्रेडिटर्स कभी भी कंज्यूम पर नहीं होते, क्रेडिटर्स होते हैं परचेस पर। परचेस अलग होता है, कंज्यूम अलग होता है, कि दोनों एक ही होते हैं। हाँ, यह जरूरी थोड़ी ना है कि हाँ बात सही है कि जितना परचेस करते उतना कंज्यूम थोड़ी ना है, पर मैं यहाँ क्या मान के चल रहा हूँ कि जितना कंज्यूम्ड, जितना परचेस है उतना ही उतना कंज्यूम्ड है। अच्छा, रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड कैसे निकलते हैं यार? कॉस्ट शीट थोड़ा बहुत याद होगा। Opening plus purchase minus closing. अगर मैं ये मान के चलूं कि अगर ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक एक जैसा है तो परचेस ही कंज्यूम्ड है। अगर मैं ये मान के चल रहा हूँ कि पिछले साल जो यूनिट्स बनाया था इस साल भी उतना ही यूनिट्स बना रहा हूँ, इसका मतलब यही है कि यार पहले भी उतना ही था स्टॉक, अभी भी उतना है, तो जितना कंज्यूम होगा उतना परचेस होगा। ये ही परेशान करेगा, आज नहीं करेगा कल करेगा, वो चीज़ मैं आपको अलग से समझ, ठीक है। और अधिकतर क्वेश्चन वैसे ही वाले हैं जिसमें परचेस अलग है, जिसमें कंज्यूम्ड अलग है, ठीक है। ओके सर, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ तक तो हमारा एक आध दो नोट लिख ले जो हमने पढ़ा है, कम से कम हमारी कॉपी में होना चाहिए, अच्छा लगे इस हिसाब से लिखवा देता हूँ नोट। हाँ जी, if degree of completion not given then assume 100% completion stays in material and 50% in conversion cost. ठीक है, यहाँ तक। टू इन कैश कॉस्ट अप्रोच, दो चीज़ों को हटा देते हैं, दो चीज, डेप्रिसिएशन और प्रॉफिट।
Depreciation profit are ignore. Depreciation कभी आउटस्टैंडिंग नहीं होता, ये कुछ लिखवाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक। सबसे ज़्यादा, सबसे बड़ा सवाल ये आता है बच्चों की तरफ से कि एग्ज़ाम में आया कैलकुलेट Working Capital रिक्वायरमेंट, कौन सी अप्रोच से करना। क्वेश्चन में बस ये आईसीएआई ने क्या लिखा है वो दोनों से कर देते।
दिया ही नहीं।
बोलता आपकी मर्जी भाई, आपका दिल करेगा तो कैश कॉस्ट से कर दो, आपका दिल करेगा तो टोटल से। हमारे लिए ज़्यादा आसान है टोटल, हम टोटल से। पर एक नोट जरूर पहले ही बता दो, अगर पेपर चेक करने वाले को ज्ञान रहेगा ना तो वो समझ जाएगा कि हाँ यार टोटल में ये होता है। अब उसको आइडिया ही नहीं है, वो कॉपी पेस्ट कर रहा है, जैसे उसको एक सजेस्टेड मिल गया, इसमें जो लिखा है वही देखूँगा, तो फिर तो कुछ नहीं कर सकते। जैसे मैं पेपर आपके चेक करवा रहा हूँ, ठीक है, हाँ फाइनल के नेक्स्ट ईयर काम आएगा। तो ठीक है, अब एक और चीज़ है कि जितना Working Capital लगा उसका बैंक कितना फाइनेंस करेगा। तो टंडन कमेटी आई, वो भी लिखवा देता हूँ अभी। टंडन कमेटी आई और उन्होंने कहा कि फाइनेंस किया जाएगा मैक्सिमम, वो चीज़ लिखवा, इसी नोट में लिख लेते हैं। Point number 3, maximum permissible bank finance as per Tandon committee. Sir आ, और भी बहुत सारी कमेटी है कि हाँ, लेकिन इसी का गाइडलाइन हमारे आईसीएआई में है और उन्होंने कहा मैक्सिमम फाइनेंस किया जाएगा। उन्होंने कहा बैंक आप पर डिपेंड करता है, बोले या तो आप फाइनेंस करवा दीजिए, मेथड नंबर 1। उन्होंने भी 3 मेथड बता दिया। बोले मैक्सिमम फाइनेंस होगा 75% ऑफ इसका current assets minus current liability, current asset current liability का 75%, ठीक।
या तो आप फाइनेंस कर सकते हो पचहत्तर percent of current assets minus current liability. Current asset का पचहत्तर परसेंट पहले निकालना, फिर माइनस करंट लायबिलिटी। उसका कहना है भाई सुनो, आपको जो चाहिए उसमें तो ये तो पूरा उधार मिल रहा है, तो बोले हम देंगे सिर्फ करंट एसेट का पचहत्तर परसेंट और जो उधार मिल रहा है हम तो वैसे भी फाइनेंस नहीं करेंगे, वो तो आप दूसरे से ले रहे हो ना। अच्छा, तो दो मेथड हो गई। सर हम मेथड वन में ये लिख सकते कि ये नहीं लिख सकते? सुनो, पूछेगा क्या? पूछेगा एम पी बी एफ बताइए एज पर मेथड नंबर थ्री। तो मेथड नंबर थ्री में जो है ना वही लिखना, मेथड ये स्वैप नहीं कर सकते कि मेथड वन पहले चिपका दिया मेथड टू, मेथड वन में यही है, मेथड टू में ये है, मेथड नंबर थ्री लिखोगे। Method number three, seventy five percent of current assets minus hardcore current assets minus current liability. तो ये हार्डकोर करंट एसेट क्या है? तो इनका कहना है देखो, एक होता है जैसे दिवाली का सीजन है, दिवाली में मिठाई की दुकान गए हो कभी? तो दि- <laughs> दिवाली में जो है ना वो मिठाई जितना मिनिमम स्टॉक है उससे ज्यादा रखता है। भाई परमानेंट तो रखना, बोले परमानेंट आप अपने पैसों में लिख रखो ना, इट मीन्स हम जो आपको रखना है हमेशा उस पर फाइनेंस नहीं करेंगे, हम परमानेंट पे फाइनेंस नहीं करेंगे, जो आपको एक्स्ट्रा लगने वाला है ना दिवाली पे उस पे फाइनेंस करेंगे और माल बेचना और हमारा पैसा दे देना। हार्डकोर का मतलब परमानेंट, जितना आपको करंट एसेट चाहिए उसमें से परमानेंट तो आप अब रखो, हटा दो, हम उस पर फाइनेंस नहीं करने वाले। जो बचेगा, जो टेम्पररी, जो ऊपर और स्टॉक लगेगा ना, उसका आपका कितना पचहत्तर परसेंट, उसमें से current liability minus. Hard core current asset या, या कोर करंट एसेट का मतलब होता है परमानेंट करंट एसेट, उसको हटा दोगे। ठीक, हम जो फाइनेंस करने वाले हो मिनिमम जो रखना वो तो आपको लग, उसके ऊपर जो चाहिए ना वो उस पर हम फाइनेंस करें।
उसका कोई सेंस नहीं है। देखो दो चीजें होती हैं, मार्जिन ऑफ सेफ्टी के लिए बैंक कभी भी पैसा नहीं देगा, वो हम अपने हिसाब से अनुमान लगाते कि हमको इतना पैसा लगने वाला है, ठीक। उस पर मार्जिन ऑफ सेफ्टी पे बैंक पैसा नहीं देगा। बैंक, आपको मैंने और भी बताया था कि जैसे ब-, क्रेडिटर्स या बाहर से लाइबिलिटी, उस पर भी पैसा उधार नहीं देगा। मार्जिन ऑफ सेफ्टी आप खुद अनुमान लगा रहे कि देखो यार हमारी दुकान में इतना लग सकता है, वो अपने लिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेके चलेंगे, खुद भी तो पैसा लगाओगे वहां काम है, ठीक। तो करे क्वेश्चन, क्वेश्चन अभी मेरे पास है नहीं है, तो अभी पेन ड्राइव थोड़ा मैं बोर्ड में लगाता हूँ जब तक ब्रेक है आपका पाँच मिनट। चलो जी, हमारी बुक का पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एटीन, और ये आपके एफएम मॉड्यूल का क्वेश्चन, इलस्ट्रेशन एक्चुअली मैं ढूंढ कर बता देखिए। On first January, the managing director of Noreen Limited wishes to know the amount of working capital will be required during the year. From the following information, prepare working capital requirement. Production during previous year कितना दिया है? साठ हजार यूनिट्स, ठीक है भाई। और ये प्लानिंग है कि आगे भी यही यूनिट्स मेंटेन रहेगी। क्या बताना चाह रहे? हाँ बस, इट मीन्स यार वो तो सीधा भी तो बता सकता था ना कि यार साठ हजार बनाने वाले भैया खत्म करो काम, पर वो आपको क्या बता रहा कि देखो पिछले साल भी साठ हजार था, अभी भी साठ हजार है, मतलब बोले ओपनिंग और क्लोजिंग नहीं है, मतलब जितना आपका कंज्यूम्ड है उतना ही आपका परचेस। सर मान लो ये नहीं बताता तो, तो हम एज्यूम कर देते कि एक ही है करके, ठीक। आगे बताएगा तो बहुत जबरदस्त बताएगा, ठीक। अब आप देखो, अब इस बार उसने पर यूनिट नहीं दिया है, उसने कहा कि देखो रेशो बता रखा है कॉस्ट टू सेलिंग प्राइस। अब सेलिंग प्राइस बताएगा मतलब, बोले रॉ मटेरियल में कितना पैसा लगता है, साठ परसेंट, वेजेस में टेन परसेंट, ओवरहेड में ट्वेंटी परसेंट। रॉ मटेरियल को कितने दिनों के लिए आपको रखना है स्टॉक में? Two months. Each unit is expected to be in process. In process मतलब डब्ल्यू आई पी, और डब्ल्यू आई पी कितने मंथ के लिए रखना है? One month. Raw material being fed into the pipeline, raw material तुरंत लग जाता है, ठीक है। और लेबर एंड ओवरहेड जो है एक्रू होता है इवनली। एक्रू इवनली का मतलब समझ रहे हो ना, इवनली बेसिस।
इक्वल एवरेज बोल रहा है कि हर साल का एवरेज है। हाँ, आप ऐसा बोल रहे हो फिफ्टी परसेंट, वो ये बोल रहा हूँ ऐसा नहीं कि वेजेस किसी मंथ में बहुत ज़्यादा लग रहा है, किसी मंथ में कम लग रहा है, ऐसा नहीं। बाकी अगर कुछ क्लियरिटी नहीं है तो हमेशा क्या मानेंगे, रॉ मटेरियल कितना परसेंट, हंड्रेड, और बचा हुआ फिफ्टी परसेंट। फिनिश गुड्स को कितने पीरियड के लिए रखना है भाई आपको? तीन महीने। Credit allowed by creditors two month, credit allowed to debtors तीन महीने। यही तो चाहिए था। सेलिंग प्राइस कितना दे दिया? पाँच। There is a regular production and sales cycle, ठीक है। वेजेस एंड, ये इंपॉर्टेंट है, wages and overhead are paid on first of each month for the previous month, one month का। और कितना यूनिट, अच्छा कैश कितना रखना है? बीस सर, कैश तो मुझको निकल गया कैश तो अभी यार हमको तो पर यूनिट नहीं मालूम है, एक बार यहाँ निकाल ले कॉस्ट पर यूनिट। अच्छा मैं तो लिखते हुए कर लेता हूँ भाई, क्या है दिक्कत होती है एग्जाम में, फिर ढूंढना पड़ता है बार बार, तो यहाँ लिखे देता हूँ cost per unit. Raw material कितना, पाँच रुपए का कितना आ गया, तीन रुपए, ठीक है जी। रॉ मटेरियल के अलावा वेजेस पाँच का दस परसेंट पचास पैसा के अलावा पाँच का बीस परसेंट एक रुपये, कितना आ गया, चार रुपया पचास पैसे आ गए टोटल कॉस्ट। और इसमें क्या ऐड कर देंगे हम लोग, प्रॉफिट कितना पचास पैसे, तो सेलिंग प्राइस कितना आ गया। हमें कौन सी अप्रोच से करना है, तो टोटल से कर ले, ख़त्म करेगा टोटल से। क्या मार्जिन ऑफ सेफ्टी नहीं दिया है, क्या मन से कुछ भी एज्यूम करेंगे? नहीं, ज़बरदस्ती दिमाग में। तो क्या लगता है आपको, इंतज़ार करूं? हाँ, खुद से ही तो फाइट करनी है ज़िंदगी में, तो मैं इंतज़ार कर रहा हूँ आपके आंसर, जब तक मैं स्टडी मैट में देख लेता हूँ क्या आंसर है। फाइनल आंसर आ रहा one seven three seven five zero, one seven three seven five.
One seven three seven five zero, बस इसी का नाम है Working Capital. कोई है जो कॉस्ट पे कर रहा है कि सब टोटल पे कर रहा है? तो सबका answer one seven three seven five zero आना चाहिए। कॉस्ट पे निकालोगे तो आएगा one sixty six to five zero, ठीक है। फाइनल आ गया one seventy, one seventy three seven five zero. दस नंबर मिल गए आपको, हो गया। हमको ऐसा क्यों लगता है कि ये पुराने ज़माने में जो लोग सीए बने हैं ना, <laughs> बड़े आसानी से बन गए। ऐसे मत यहाँ तक हो गया, आ गया। आपने finish goods cost selling price पे हो सकता है ये गलती हो जाए। ये जो आपसे गलती हो रही है ना, ये मुझे नोट मतलब कहीं ना कहीं माइंड में रख, क्योंकि होती है सभी लोगों से गलती हो। अच्छा वाला क्वेश्चन दो जिसमें खुद का दिमाग चलाना पड़े थोड़ा। सर ये आया था एग्जाम में दो हज़ार उन्नीस में, दस नंबर का क्वेश्चन है, और अगर इसमें जो खेल है ना वो पॉइंट नंबर इस पॉइंट का खेल है, ठीक है। यहाँ आपको दिमाग चलाना पड़ेगा। क्वेश्चन मैं शुरू से ऊपर से पढ़ लेता हूँ एक बार, यहाँ मैं आपकी मदद नहीं करने वाला हूँ, ठीक। कितना ऊपर की कहानी ना पढ़ूं, सीधे काम की बात करूं तो कितना यूनिट्स है भाई? नौ हजार।
फिर लिखा raw material are expected to remain in store for an average of two month. तो रॉ मटेरियल को आपको टू मंथ का आपको मेंटेन करना है, पर डब्ल्यू आई पी का परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन दिया हुआ है fifty percent complete as conversion को will approximate to half month. Point five. Conversion cost कितना ले रहा है? फिफ्टी, तो मटेरियल का क्या होगा? हंड्रेड। फिनिश गुड्स को कितने मंथ के लिए रखना है? वन। या ई नहीं लगा तो आपको दिख रहा होगा, साइलेंट हो गया तो ठीक है, <laughs> वन मंथ, ठीक है। इसके अलावा क्रेडिट अलाउड बाय सप्लायर कितना है? वन मंथ, मतलब किसकी बात हो रही है? क्रेडिटर्स की बात हो रही है, ठीक है। टू मंथ किसके लिए है? क्रेडिटर्स हमेशा किस पे होता है? क्रेडिट सेल्स, और क्रेडिट सेल्स का यहाँ चक्कर दे रखा है पॉइंट नंबर एट, क्या बोला है, है ना? तो क्रेडिट सेल्स से मुझे मतलब है, परसेंट ऑफ क्रेडिट सेल्स। एक मिनट, ठीक है। कैश बैलेंस कितना रखना है आपको? सिक्सटी सेवन फाइव हंड्रेड। अगर आप चाहो तो मैं कैश बैलेंस लिख सकता हूँ स्टेटमेंट में, sixty seven five. Safety margin कितना बोल रहा है? ट्वेंटी परसेंट, ठीक है, वो कंटीजेंसी के लिए। Production pattern is assume to be, यार ये क्या लिखा क्या है भाई, मुझे ये समझ इवनली, इवनली का मतलब क्या होता है? आप ये नहीं बोल सकते कि यार देखो साल भर में कितना यूनिट से बेच रहे हो आप, बारह हजार, तो क्या हर महीने का एक हजार? नहीं, दिवाली में तो ज्यादा बिकता है, पर हम बोल रहे हैं इवनली बेसिस पे है, तभी तो काम हो रहा है हमारा। अगर ये नहीं लिखा होता तो मानते हैं तो लिख भी देना इवनली बेसिस पे, एक नोट लिखोगे तो शायद पढ़ने वाला थोड़ा समझदार खुश हो जाएगा, यार नहीं बच्चे को पता है, ठीक। कॉस्ट स्ट्रक्चर दे रखा है, रॉ मटेरियल अस्सी रुपया, डायरेक्ट लेबर बीस रुपया, ओवरहेड इंक्लूडिंग डेप्रिसिएशन अस्सी, तो डेप्रिसिएशन कितना? हम टोटल अप्रोच से कर लेंगे, वाह। अब बीटा लिमिटेड,
वही तो निकालना है।
हम्म,
पहले तो कैश
टोटल भी हो सकता है, पर हम यहाँ किससे कर रहे हैं? टोटल से कर रहे हैं। पर डेप्रिसिएशन आउटस्टैंडिंग हो सकता है क्या? नहीं, पर वो आउटस्टैंडिंग ओवरहेड बोला होगा तो क्या करेंगे? किस्मत अच्छी है, बोला नहीं, बोला ही नहीं है, बोला ही नहीं है, ठीक है। हिम्मत दिखाए। बच्चे क्या करते पहले इस पे चले जाते, ओहो इसको देखें भाई जितना बनता है उतना तो करे।
मैं होता तो कैश लिखकर आधा नंबर तो ले ही लेता, सबसे अच्छा। <laughs> पता लगा आपकी किस्मत खराब है और क्वेश्चन में बोल दिया कैलकुलेट कैश, <laughs> कुछ भी हो सकता।
दस मार्क में पूरा पेपर।
तो यहाँ एक नोट बना दी क्या यार? हाँ सर, <laughs> नहीं कर लिया है वर्किंग नोट। क्या ढूँढने की कोशिश कर रहे हैं हम इसमें? सबसे पहले क्या निकालेंगे? क्रेडिट सेल्स। किसको एक्स ले रहे हो?
क्रेडिट से।
That as credit sales x, ठीक। क्या हमको टोटल सेल्स मालूम है? टोटल सेल्स कितना है? 9000 यूनिट्स। कितना प्राइस? 200। तो कितना आ गया टोटल सेल्स? 18 लाख। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। क्रेडिट सेल्स कितना लिया हमने? एक्स। तो कैश सेल्स और क्रेडिट सेल्स मिलाकर टोटल सेल्स आता। कैश क्रेडिट सेल्स है एक्स, तो सर कैश सेल्स कितना होगा? एक्स माइनस पचहत्तर परसेंट मतलब ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो यहाँ क्या जाएगा? पॉइंट टू फाइव एक्स, अठारह लाख। तो क्या क्रेडिट सेल्स निकल जाएगा एक्स का वैल्यू, और एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा? चौदह लाख चालीस हजार और चौदह लाख चालीस हजार पे वैल्यूएशन कर दीजिए। चौदह लाख चालीस हजार इंटू पीरियड कितना है?
टू।
टू, टू बाई ट्वेल्व। हम्म। नहीं, वो तब आएगा जब आप यहाँ कैश कॉस्ट अप्रोच से कर रहे हैं। अगर आप 18 लाख ना लेकर 9000 इंटू एक सौ साठ करोगे, करो 9000 इंटू एक सौ साठ, चौदह लाख चालीस हजार डिवाइडेड बाय वन पॉइंट टू फाइव, उससे डेटर्स निकालो ग्यारह लाख बावन जाएगा। अगर आप कैश कॉस्ट से कर रहे हो, पर हमने पहले डिसाइड कर लिया कि टोटल से कर रहे हैं, वो मैं बता दूँगा, पहले आप टोटल से करके खत्म करो इसको। वैसे भी हम कैश कॉस्ट से नहीं करते इस क्वेश्चन को।
Final answer. Working capital का आंसर आ गया final six six one five double zero. Book में लिख लेना आंसर, क्योंकि बुक में प्रिंट नहीं है, ताकि आप रिवीजन जब करो ना तो आपके पास हो कम से कम, कॉपी ना खोलना। तो इसमें जो कुछ था वो सेल्स ही था, बाकी और कुछ नहीं। नहीं ये तो यार देखो चौदह लाख चालीस हजार तो कोई बताया नहीं मुझे।
फाइनल डेटर का आंसर बताई थी सर ने।
अच्छा फाइनल डेटर्स का बताया था। <laughs> अच्छा कुछ बच्चे एक्स्ट्रा दिमाग चला लिए थे इस क्वेश्चन में और पता नहीं क्यों चलाए थे। उनका कहना है सर सेल्स में से क्रेडिट सेल्स तो निकल गया है ना, तो बचा क्या कैश सेल्स, तो सर पैसा आया, पैसा आया तो चलो कैश में जोड़ देते हैं, मतलब कुछ भी मत कर देना भाई, है ना।
तो सोचते भी नहीं है।
<laughs> फाइनल आंसर है working capital requirement six six one five double zero. हो गया। एक और क्वेश्चन है और ये भी एग्जाम का क्वेश्चन है, यहाँ लिखा नहीं है पर मेरे पास स्कैनर है उससे मैं बता रहा हूँ। हाँ, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, इत्मीनान से करते रिलैक्स हो जाओ और कर रहा है क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन बनना चाहिए दस नंबर, मतलब अठारह मिनट बहुत होता भाई, अठारह मिनट करने के लिए बहुत समय। चलो एक बार मैं क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ।
रॉ मटेरियल दिया है सौ रुपया, डायरेक्ट लेबर कॉस्ट है thirty seven point five, overhead है सेवेंटी फाइव, तो टोटल कॉस्ट कितना हो गया दो सौ बारह रुपया पचास पैसे, प्रॉफिट है thirty seven point, selling price दिया दो सौ पचास। The company keeps raw material in stock on an average for one month. W I P, हे भगवान, तो ये इस वन मंथ को क्या करें,
उसको ट्वेल्व
मंथ को वीक में करेंगे कि वीक को मंथ में करेंगे?
मंथ को वीक में।
मंथ को वीक में करेंगे। हाँ, यहाँ क्या ले लेंगे फोर, ठीक। तो डब्ल्यू आई पी कितने वीक के लिए रखना है? वन वीक। पर कहीं भी क्या आप डिग्री ऑफ कंप्लीशन दिया है? नहीं दिया तो प्लीज दो तीन नोट तो चिपका कर आना। पहला क्या नोट चिपकाओगे?
परसेंट
वो वाला है ना। दूसरा आ, आप किस अप्रोच से क्वेश्चन बना रहे हो ये, और इसके अलावा जो डेटर्स है वो क्या एज्यूम कर रहे हो कि ऑल, अगर कुछ नहीं बोला, कुछ नहीं बोला है तो ठीक है।
फिफ्टी परसेंट करना।
और production evenly during the year अगर नहीं बोला है तो आप ये मान लो। तो ये दो तीन चार चीज लिखोगे ना अच्छा लगेगा, ठीक है सर। सर टाइम नहीं है तो अलग बात है। फिनिश गुड्स को कितने पीरियड के लिए रखना है? Two weeks. Credit allowed by supplier कितना? थ्री वीक्स। और credit allowed four weeks credit to debtors, ठीक है। Lag in payment of wages one week, outstanding laggings, ठीक। और ओवरहेड के लिए कितना? टू वीक्स। ओवरहेड में क्या डेप्रिसिएशन है? कुछ बताया ही नहीं। कंपनी जो बेचता है वन फिफ्थ, अब ध्यान से समझना, one fifth of output, one fifth मतलब ट्वेंटी परसेंट, सर छोड़ो ना परसेंटेज, रेशियो का हमको नहीं है। वन फिफ्थ है तो बचा हुआ फोर फिफ्थ इतना तो अब कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा सर। और कैश कितना रखना है आपको? Thirty seven five hundred. Prepare statement showing working capital, एक लाख तीस हजार यूनिट्स प्रोडक्शन है, और बोल दिया कि प्रोडक्शन इवनली थ्रू, और ये भी बता दिया कंप्लीट इन ऑल रिस्पेक्ट, धोखा हो जाएगा सोच समझ के क्वेश्चन करना। मतलब यार सर कुछ लिखना ही नहीं है कि एजम्पशन, कुछ नहीं लिखना, प्यार से क्वेश्चन बनाना बस। कौन सी अप्रोच? टोटल्स। कैश दिया है क्या? हाँ कैश तो दिया है। दस नंबर का क्वेश्चन है, अठारह मिनट का टाइम है और अभी बच रहा पंद्रह मिनट है एक बजने को, तो एटलीस्ट एक बजे तक तो हो जाना। और सर अगर पहले हो गया तो, तो क्लास से बाहर, कोई पहले नहीं कर सकता। <laughs> क्या इस चक्कर में मुझको जल्दी क्लास ओवर करनी पड़ती है, दिक्कत ये है, जल्दी जल्दी कर लेते हो आप लोग। आंसर आ रहा है three three zero six two five zero. नहीं आया, देखो कहीं गड़बड़ तो नहीं हुआ। ओवरहेड का वन वीक ले लिया। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। अभी तक क्या हो रहा है, क्योंकि मैं पढ़ देता हूँ तो आपके लिए सेवेंटी फाइव परसेंट क्वेश्चन आसान हो जाता है। अब खुद से पढ़ो, खुद से करो। आठ नंबर का क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ, आठ इंटू वन पॉइंट एट। इस बार आपके पास समय सिर्फ पंद्रह मिनट का है, पढ़ने का अलग से टाइम नहीं मिलेगा। हाँ, या तो टोटल से या कैश को, दोनों में से किसी एक से बनाना, इतना मैं बता सकता हूँ। नहीं, ऐसा नहीं, पार्टी देना पड़ेगा।
रिक्वायरमेंट।
बस इतना नहीं बोला, आगे भी है ना बच्चे। Four percent of working capital including that proof. देखो मैं बता रहा हूँ, जैसे वर्किंग कैपिटल जो भी निकला उसमें क्या जोड़ते हैं, प्रोविजन। प्रोविजन कितना परसेंट?
टू, टू।
चार परसेंट। और कोशिश करो, चार परसेंट। ये जो चार परसेंट निकाल रहे हो किसका निकालोगे? इसका। और ये आएगा कहाँ से? इन दोनों को जोड़ोगे तो ये आ जाएगा। ये चार परसेंट किसका निकालने वाला है? इसका। और ये कहाँ से आएगा अमाउंट? इन दोनों को जोड़ोगे तो ये आ जाएगा। आंसर तो इसमें जो दिया है वो किसी का भी मैच नहीं हो रहा।
तो एक मिनट और रुको।
हाँ मैं रुका हुआ हूँ। फाइनल आंसर है three zero nine eight seven five as per इसका आंसर।
Four nine three five one three.
ऐसे ही नहीं।
Working capital कितना आ रहा है? Working Capital कितना आ रहा है? यही गड़बड़ है।
Two eight two
Nine seven four
एक सेकंड में जब पाउस कर, हाँ तो जब यही गलत आ रहा है तो फिर आगे कैसे?
करंट एसेट कितना
आओ मैं मिला दूं। Raw material stock five lakh eighty eight thousand, W I P six lakh forty six eight hundred, finish
four ninety eight four ninety eight four
W I P आ रहा है six four six eight double zero.
अब डब्ल्यू आई पी क्या?
Finish goods है seventeen lakh ninety two thousand, debtors है आठ लाख चालीस हजार,
हाँ वो तो आ गया। दो पच्चीस। डब्ल्यू आई पी गलत।
एक लाख चार हजार, पीरियड है टू पॉइंट फाइव मंथ, उसका पचहत्तर परसेंट क्रेडिट है और दो सौ चौबीस रुपये है आपका कॉस्ट टू टू फोर। फिर से बोल, टोटल मिलाकर हमारा यूनिट्स कितना, एक लाख चार हजार, और इसका पचहत्तर परसेंट ही आपका क्रेडिट सेल्स होगा। और कॉस्ट कितना लेना है अपने को, वैसे टू थर्टी नाइन है पर इसमें डेप्रिसिएशन जुड़ा है पंद्रह रुपए, वो भी हटाओ। ओ टू एटी टू में से ये भी हटा दो और डेप्रिसिएशन भी हटा दो, मैंने करवाया ये तो कैश कॉस्ट। टू थर्टी नाइन में से पंद्रह रुपए हटाओ, दो सौ चौबीस, और कितना पीरियड है? ठीक है, यह है डेटर्स एक्चुअल आठ चालीस सही है। डब्ल्यू आई पी आ रहा है six four six eight double zero, six four six eight double zero.
चार हजार वन सेवन।
देखो नाइन्टी एट आएगा, फिफ्टी थ्री आएगा, और एटी एट में से क्या माइनस कर दो, पंद्रह, तो कितना बचा सेवेंटी थ्री। अब hundred percent, fifty percent, fifty percent नहीं ली होगे, मुझे पूरी उम्मीद है। तो इसका लेना है सेवेंटी फाइव परसेंट, तो करो कितना आ गया सेवेंटी फाइव परसेंट।
One sixty one point seven. अब कर लीजिए, एक लाख चार हजार into one sixty one point seven into आ गया होगा six four six eight double zero. और बोलो कहाँ? Creditor six lakh eighty six thousand, wages out दो लाख बारह हजार और आउटस्टैंडिंग, अ, ओवरहेड से दो लाख उन्नीस हजार, तो टोटल आ गए ग्यारह लाख सत्रह हजार। तो टोटल आ गया वर्किंग कैपिटल twenty nine lakh seventy four eight hundred. यहीं फंसे थे। आउटस्टैंडिंग वेजेस नहीं, दो लाख बारह हजार,
हाँ। दो बारह।
Three zero nine eight seven five zero. मालूम है, इसीलिए तो आप टोटल से कर रहे तो मजा आ रहा था टोटल में। लो धोखा दे दिया, लो चलो कैश कॉस्ट से आप करके बताओ। <laughs> गुड, ये कैसे आया समझ में आया? इतना तो आता है आपको कि यार इसका बाकी एमयू से करना हो तो एमयू से पर दिखाना जरूर।
होगा ये तो चार परसेंट प्लस नहीं करोगे।
Two nine seven four eight double zero, M U four percent.
वाले को परसेंट
नाइन सेवन नाइन्टी सिक्स।
बोली नहीं।
हाँ नीचे वाले को ही तो हंड्रेड लेना पड़ेगा।
हाँ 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 वही।
ठीक है, मजा आ गया क्वेश्चन। तो ये वाला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, होमवर्क है, वैसा ही क्वेश्चन है, सेम ही क्वेश्चन है, पर प्लीज होमवर्क कर लेना क्योंकि अभी मुझे समझ में आया क्या स्थिति है। और सर इसको हम लोग लिखो कि हमको कैश कॉस्ट से करना, भाई लिखो, क्योंकि यार आपसे कैश कॉस्ट नहीं बन रहा है। हाँ जी, क्या चीज? मैं अभी क्लास ओवर करके फिर आपसे बात करता हूँ, ठीक? मैं, मैं अभी क्लास के बाद आपसे। ये हो गया ना भाई होमवर्क ट्वेंटी सिक्स। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर होमवर्क है आपके लिए।
नहीं, इसको तो देखो उसी क्वेश्चन को मैं एक, एक आध क्वेश्चन कैश कॉस्ट से कर लेना, क्योंकि यार प्रैक्टिस होना चाहिए, उसी में दिक्कत हो। बाकी इसमें तो कोई कैश कॉस्ट है ही नहीं, इसमें तो टोटल से कर लीजिए। बस एक साल, साल में आपको 52 वीक्स लेना है, 20% ऑफ आउटपुट, ये तो ठीक है, हो जाएगा। 5 नंबर का क्वेश्चन आया था भाई, आपके कैलकुलेटर में आंसर चाहिए, हमको चाहिए एम पी बी एफ, सुना है ना, maximum permissible bank finance under 3 method as per Tandon committee ना। और आपको पहले मैं करंट एसेट बता दूं क्या होता है, इसको छोड़ देना बस, बाकी सब ये करंट एसेट्स हो गए और करंट लायबिलिटी ये वाला हो गया 180। जरा मैं भी तो देखूं कितना था सकता, मैं आंसर भी बता दूंगी आपको।
तीन सौ।
पहला मेथड से बोलो कितना आ रहा है। मैं 22 तो दिया ही नहीं है इसमें। अच्छा कोर करंट एसेट दिया है ना
हाँ।
30, मतलब ये आ गया हमारा करंट एसेट कितना है वैसे
चार सौ अस्सी।
480 माइनस 180 इंटू 75%, तो पहले मेथड से कितना आया 225। सेकंड में 480 का 75% माइनस 180 कितना 180। थर्ड मेथड बोलो, 480 माइनस 30 इंटू 75% माइनस 180।
एक सौ।
होमवर्क है, बना लेना, यही भूलोगे, मैं अच्छे से जानता हूँ ये भूल जाओगे। एग्जाम में आता है सर 2022, मतलब बहुत ज़्यादा पहले का क्वेश्चन है। और ये वाला भी बना लेना होमवर्क, नहीं कल नहीं, 2 दिन बाद रखेंगे, ठीक है, ओके, बस बस हो गए।